Welcome back to my channel lifestyle. Friends, खूबसूरत रहना किसको नहीं पसंद? हर इंसान चाहता है कि वो फूलों की तरह खूबसूरत लगे। जी हाँ फ्रेंड्स, मैं आज बात करूँगी acne पर। Acne क्यों होती है? बड़े छोटे बड़े सब acne नज़र आती है। एक कुछ रीज़न्स होते हैं जिसकी वजह से acne हमारे चेहरे पर निकल आती है और इनका हल आपको होम रेमेडीज़ में ही आपकी किचन में मिल जाएगा। सो फ्रेंड्स, आज आपको मैं उसी के बारे में बताऊंगी। सबसे पहले तो बात कर लेते हैं acne की कि acne क्यों होती है।
फ्रेंड्स, acne की बहुत सारी टाइप्स होती है और अगर हमारी बॉडी में कोई प्रॉब्लम्स आ जाएं जैसे गैस्ट्रिक प्रॉब्लम्स, स्टमक प्रॉब्लम्स, तो उस वजह से भी acne हमारे फेस पे आ जाती है। या तो फिर हम स्ट्रेस ले लेते हैं, टेंशन में होते हैं, कोई परेशानी होती है तो उस सूरत में भी निकल सकते हैं। और भी बहुत सारी वजह होती हैं, लेकिन पहले अब मैं आपको जो रेमेडीज़ बता रही हूँ वो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। सो, सबसे पहले जो इंग्रेडिएंट मैं इस्तेमाल करूँगी वो है olive ऑयल। और olive ऑयल के फ़ायदे आपको बता दूँ।
olive ऑयल के लिए कहा जाता है कि ये आई ट्रीटमेंट के लिए बेस्ट है, यानी डार्क सर्कल्स के लिए काम करता है। अगर आप डार्क सर्कल्स की वजह से परेशान हैं तो olive ऑयल अप्लाई करेंगे तो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। और इसके अलावा ये सनस्क्रीन का भी काम करता है, यानी सन ब्लॉक का काम करता है। धूप पे आप ये लगा कर चले जाएं तो आप सन टैन से भी बच सकते हैं। इसके अलावा एंटी एजिंग इफ़ेक्ट्स होते हैं इसमें और रिंकल्स को भी दूर करता है। बहुत सारे फ़ायदे हैं इसके इंटरनल और एक्सटर्नल यूज़ के लिए। ये एक इंग्रेडिएंट मैं इस्तेमाल करूँगी, एक home remedy बना रही हूँ acne के लिए। दूसरा इंग्रेडिएंट जो मैं लूँगी फ्रेंड्स वो है हल्दी। हल्दी के लिए मैं बता दूं कि हल्दी है anti allergic, anti viral, anti fungal, anti inflammatory properties होती हैं इसमें। और हम अपने खानों में इसलिए इस्तेमाल करते हैं क्योंकि ये हमारी हेल्थ को इम्प्रूव करती है, डाइजेस्टिव सिस्टम को इम्प्रूव करती है। इसके अलावा मेमोरी को तेज़ करती है और जितने भी हार्ट से रिलेटेड डिजीज़ हैं उनको रिड्यूस करती है, यानी कम करती है। तो एक खाली बाउल ले लेना है हमें और पिच यानी कि चुटकी के बराबर हमें ले लेनी है turmeric पाउडर, यानी कि हल्दी आप देख सकते हैं।
उसके अलावा हमें क्या करना है, ज़ैतून का तेल यानी कि olive ऑयल थोड़ी सी मिकदार में लेंगे और थोड़ा सा पेस्ट बना लेंगे इनका। हाफ़ टी स्पून से भी थोड़ा कम ले लीजिए। ये मैंने इसमें डाल लिया। अब olive ऑयल को कर लेंगे बंद and take it aside. Let's get the mixture. इसको हल्के हल्के से मिक्स कर लेना है और जो इसका पेस्ट बनेगा, ये इस तरह का पेस्ट बन जाएगा इसका नॉर्मल सा। तो आपने क्या करना है, रात को सोते वक्त ये वाला पेस्ट अपने सिर्फ pimples पे लगाना है। जी हाँ फ्रेंड्स, पूरे फेस पे नहीं लगाना, जहाँ जहाँ पे आपके pimples हैं बस वहीं वहीं लगा कर सो जाएं और सुबह उठ के आप नहार मुंह जो फेस धो लें और फिर सुबह उठ के आप मुंह धो लीजिए। फ्रेंड्स, pimples की बहुत सारी टाइप्स होती हैं, एक नहीं होती बल्कि बहुत सारी होती हैं, डिफरेंट डिफरेंट शक्ल के होते हैं। ये देखिए, मेरे फेस पे तो पिंपल नहीं है, लेकिन ये आप इस तरह से लगा सकते हैं। रात को लगा लें या अगर दिन में लगा रहे हैं तो एक घंटा लगा लीजिए और फिर मुंह धो लीजिए नॉर्मल पानी से, लेकिन आपने साबुन या फेस वॉश से नहीं धोना। सो फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं, let me comment section below. अगर तो आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लें। नेक्स्ट टाइम मिलेंगे किसी नई वीडियो के साथ। ये आप इंग्रेडिएंट देख लीजिए, दो ही इंग्रेडिएंट्स हैं। तब तक bye bye, thank you for watching.